आखिर कारण क्या है कि आप सरेआम, और देश के आप राजा हैं, प्रधानमंत्री हैं, दूसरा टर्म चल रहा है आपका, 303 सीटें हैं आपके पास, कई राज्यों में आपकी सरकार है, लेकिन आप देश की छवि के साथ खिलवाड़ करने में एक मिनट नहीं लगाते, आप और आपकी पूरी पार्टी और आपके कुछ करीबी मीडिया के साथी। यह तथ्य है कि आखिरी मौके पर हेलीकॉप्टर की जगह सड़क मार्ग पर जाने का निर्णय भटिंडा एयरपोर्ट से फिरोजपुर जाने का लिया गया। जो शब्द कल प्रधानमंत्री ने कहे, कहा जाता है कि उन्होंने कहे भटिंडा एयरपोर्ट पर अधिकारियों को thank you कह देना मुख्यमंत्री को कि मैं भटिंडा एयरपोर्ट तक जिंदा लौट आया हूं, ये शब्द शोभा देते हैं। तो जहां जहां आपके अपनों की सरकार है या आपकी अपनी सरकार है, वहां आपकी जान को कोई खतरा नहीं है। वहां आप बर्दाश्त कर लेते हो ट्रैफिक जाम में फंसना और अपनी तारीफ और करवा लेते हो। आप बिना बताए, बिना प्रायोजित कार्यक्रम के पाकिस्तान चले जाते हैं, वहां आप सुरक्षित महसूस करते हैं। प्रधानमंत्री इस देश के हैं, जिस दिन उन्हें यह आभास हो जाएगा कुछ निर्णय ठीक लेना शुरू कर देंगे। वो आज भी अपने आप को भाजपा के प्रधानमंत्री मानते हैं, इसलिए हर कदम में राजनीति, हर कदम में हल्के स्तर की राजनीति, ये अच्छी बात नहीं है। साथियों, बहुत गंभीर विषय है। पिछले 24 घंटों में जो देश में एक विवाद पैदा करने की चेष्टा की जा रही है, जैसे कि देश की छवि जिसमें धूमिल हो, देश की जो सुरक्षा एजेंसीज हैं, अलग-अलग जिम्मेदारी है उनके पास, उनकी छवि धूमिल हो, देश के एक बहुत महत्वपूर्ण प्रदेश पंजाब और एक बहुत महत्वपूर्ण संस्कृति जिससे पूरा देश क्या पूरा विश्व सीखता है, पंजाबियत, कैसे उसकी छवि को रौंदा जा रहा है एक षड्यंत्र के तहत, मैं तो कहूंगा कि उसे रौंदा जा रहा है। यह पूरा विश्व देख रहा है। आखिर कारण क्या है कि आप सरेआम, और देश के आप राजा हैं, प्रधानमंत्री हैं, दूसरा टर्म चल रहा है आपका, 303 सीटें हैं आपके पास, कई राज्यों में आपकी सरकार है, लेकिन आप देश की छवि के साथ खिलवाड़ करने में एक मिनट नहीं लगाते, आप और आपकी पूरी पार्टी और आपके कुछ करीबी मीडिया के साथी। ये क्या हाल बना रखा है देश का। तथ्य सबके सामने है, कोई तथ्य छिपा नहीं है किसी से भी। यह तथ्य है कि आखिरी मौके पर हेलीकॉप्टर की जगह सड़क मार्ग पर जाने का निर्णय भटिंडा एयरपोर्ट से फिरोजपुर जाने का लिया गया। यह भी तथ्य है कि एक एसपीजी प्रोटेक्टी की मूवमेंट्स का रूट, इन सब का निर्णय, अंतिम निर्णय एसपीजी लेती है और बाकी एजेंसियां उनकी सहायता करती हैं, राज्य की पुलिस उनकी सहायता करती है। ये सब तथ्य हैं, मेरे को बार-बार दोहराने की आवश्यकता नहीं, आप हमसे ज्यादा समझते। जो शब्द कल प्रधानमंत्री ने कहे, कहा जाता है कि उन्होंने कहे भटिंडा एयरपोर्ट पर अधिकारियों को thank you कह देना मुख्यमंत्री को कि मैं भटिंडा एयरपोर्ट तक जिंदा लौट आया हूं, ये शब्द शोभा देते हैं। किस तरह की जुबान है ये? आप बिना बताए, बिना प्रायोजित कार्यक्रम के पाकिस्तान चले जाते हैं, वहां आप सुरक्षित महसूस करते हैं। अपने ही देश के पंजाब में आपको, अपने ही देश के नागरिकों से आप को ऐसी क्या घबराहट है, नफरत है कि आप इस तरह के शब्द इस्तेमाल करेंगे एक पूरे प्रदेश के लिए? तथ्य यह भी है, और इन तथ्यों से कोई नावाकिफ नहीं है, खासतौर पे प्रधानमंत्री, कि किसान कुछ मांगों को लेकर दुखी हैं, व्यथित हैं, परेशान हैं। तथ्य यह भी है कि आपके गृह राज्य मंत्री टेनी साहब आज भी आपके गृह राज्य मंत्री बने हुए हैं, तीन दिन हो गए हैं चार्जशीट में उनके पुत्र का नाम आए हुए, आपने एक्शन नहीं लिया। तथ्य यह भी है कि 700 मृत किसान मुआवजे के लिए उनके परिवार आज भी प्रतीक्षारत हैं, आपने एक्शन नहीं लिया, एमएसपी पे कमेटी नहीं बनी। ये तमाम तथ्य आपके सामने हैं। तो विरोध होता है राजनीति में, लोकतंत्र में विरोध का सामना किसने नहीं किया? लेकिन आप पूरी एक कौम को, पूरे एक प्रदेश को, पूरे एक पंजाबियत को, पूरी संस्कृति को बदनाम कर देंगे। मैं कुछ और उदाहरण आपके सामने रखना चाहता हूं तारीखों के साथ। 22 सितंबर 2017, बड़ा ध्यान से सुनिएगा। लंका गेट नामक इलाका है वाराणसी में, प्रधानमंत्री की कॉन्स्टिट्यूएंसी है। प्रधानमंत्री जी अपने लोकसभा क्षेत्र के दौरे पर थे। 22 दिसंबर सितंबर 2017 लंका गेट पर बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की कुछ छात्राएं, 500 के लगभग छात्राएं, यौन उत्पीड़न के खिलाफ प्रदर्शन करने आ गईं। प्रधानमंत्री जी को वहीं से गुजरना था। पुलिस के आला अधिकारी गए, मनाने की चेष्टा की, वो नहीं हटी। वो नारेबाजी कर रही थी, वो अपना विरोध व्यक्त कर रही थी, उनका अधिकार था, लोकतांत्रिक अधिकार था। क्या आपने सुना कि प्रधानमंत्री वाराणसी एयरपोर्ट पर जाते हुए मुख्यमंत्री आदित्यनाथ के नाम पे यह संदेश दिए कि thank you Adityanath ji, मैं जिंदा वाराणसी एयरपोर्ट पे लौट आया हूं? सुना आपने?
उदाहरण नंबर दो, 15 सितंबर 2018 स्वच्छता श्रमदान के कार्यक्रम में प्रधानमंत्री का काफिला पहाड़गंज जाते हुए दिल्ली की ट्रैफिक जाम में फंस गया। बीजेपी के Twitter हैंडल पे तारीफ की गई कि देखिए कितना आम आदमी की तरह प्रधानमंत्री जी भी रुके हुए लाल बत्ती पर या ट्रैफिक जाम में। क्या आपने सुना कि संदेश दिया हो अरविंद केजरीवाल को कि अरविंद जी thank you, मैं सकुशल सात लोक कल्याण मार्ग पर जिंदा लौट आया हूं? नहीं सुना। मैं आपको एक उदाहरण और देता हूं। मेजेंटा लाइन, गौतम बुद्ध नगर, तारीख थी 25 दिसंबर 2017, उसके उद्घाटन पे प्रधानमंत्री जी जा रहे थे। वहां कहीं रास्ता भटक गए, कुछ मिनटों का विलंब हुआ, एक छोटा अधिकारी पुलिस का सस्पेंड हुआ। क्या आपने सुना कि आदित्यनाथ जी धन्यवाद, thank you, मैं जिंदा लौट आया हूं? यह शब्द शोभा देते हैं प्रधानमंत्री को। तो जहां जहां आपके अपनों की सरकार है या आपकी अपनी सरकार है, वहां आपकी जान को कोई खतरा नहीं है। वहां आप बर्दाश्त कर लेते हो ट्रैफिक जाम में फंसना और अपनी तारीफ और करवा लेते हो। जो अपना आपका लोकसभा क्षेत्र है वहां प्रदर्शन आपके खिलाफ हो रहा था, आपने तब नहीं कहा आपकी जान को खतरा है। वो जवान हो, वो किसान हो, उसने इस देश का नाम रोशन किया है पंजाब ने। और मैं तीन करोड़ पंजाबियों की तरफ से नहीं बोल रहा हूं, मैं पूरे विश्व के पंजाबियों की तरफ से बोल रहा हूं कि आज हमारा सर प्रधानमंत्री जी ने झुका दिया। इस तरह का अपमान करेंगे आप हमारे राज्यों का, इस तरह का अपमान करेंगे हमारे महत्वपूर्ण राज्य की संस्कृति का, जिसका पूरे विश्व में बोलबाला है। क्यों? क्योंकि आपकी रैली में भीड़ नहीं आई, क्योंकि किसान आपसे नाराज हैं। 1982 में इंदिरा जी प्रधानमंत्री थी, उत्तर प्रदेश गई, रास्ते में उनका काफिला बेरोजगार नौजवानों ने रोका। मुख्यमंत्री नारायण दत्त तिवारी जी थे, रुकी, ज्ञापन लिया, उनको गवर्नर हाउस में बुलाया, उनसे चर्चा की और खुशी खुशी वो चले गए। आपको नहीं मालूम था कि पूरे प्रदेश में बड़ी मुश्किल से किसानों को हटाया जा रहा था, मनाया जा रहा था मुख्यमंत्री द्वारा। क्या चाहते थे आप? उन पर गोली चला देते? आपने तो कीलें बिछा दी थी ना यहां सड़कों पर। क्या चाहते थे आप? आप नहीं मिलना चाहते थे, मत मिलिए, पंद्रह मिनट दे देते, साफ हो जाता, चले जाते। तीसरी चॉइस थी आपके पास कि आप कोई और रास्ता ले लेते। आपने क्या चुना? पूरे पंजाब को, पूरी पंजाबियत को, सबको बदनाम करना। अरे मेरे खिलाफ साजिश हो गई, अरे मेरे खिलाफ साजिश हो गई। शर्म आनी चाहिए इस तरह की भाषा बोलते हुए।
अरे आप इस देश के प्रधानमंत्री हैं, इस देश के नागरिक अगर आपके किसी निर्णय के विरोध में आपसे विरोध व्यक्त कर रहे हैं या आपसे चर्चा करना चाहते हैं तो आपके पास ऑप्शंस हैं, आप करना चाहते हैं तो करिए चर्चा, नहीं करना चाहते तो आप निकल लीजिए दूसरे रास्ते से। समझ में आता है ये बात। या इंतजार करिए कि पुलिस शांतिपूर्ण तरीके से उनको हटा दे, क्योंकि अपने ही देश के नागरिकों पर आप क्या गोली चलवाएंगे किसानों पर? तो ना आप उन्हें पंद्रह मिनट का समय देना चाहते हैं, ना आप उनसे बात करना चाहते हैं, ना आप कोई ऑल्टरनेटिव रूट लेना चाहते हैं। आप चाहते हैं पंजाब को, पंजाब की पूरी तीन करोड़ पंजाबी जनता को, विश्व की पंजाबी संस्कृति को बदनाम करने। पंजाब की संस्कृति मालूम है उन्हें, वो अपनी जान पर खेलकर प्रधानमंत्री की रक्षा करे, एक एक पंजाबी में वो जज्बा होता है। और जिस तिरंगे का ये आज दम भरते हैं, इतने तिरंगे इन्होंने नहीं देखे होंगे जितना हमारे पंजाब के सपूतों की लाश पर लपेटे जाते हैं। तो इन्हें बोलने से पहले वाकई सोचना शुरू कर देना चाहिए अब।